बढ़ते हैं 36 गड़ की तरफ नंद कुमार साय को कॉंग्रिस में शामिल हुए 40 दिन से जादा हो गए हैं लेकिन अभी तक उन्हें पार्टी या सरकार में कोई जिम्मेदारी नहीं मिली है इसी को लेकर बीजेपी ने अब तंज कसना शुरू कर दिया है बीजेपी सवाल पार्टी में शामिल करा कर दिया है एक मई को मजजूर दिवस पर उन्होंने बीजेपी से चार दशकों का नाता तोड़ कर वो फूल शाप से कॉंग्रेसी बन गए तब ये बाना गया कि जल्द ही उन्हें सरकार या संगठन में अहम जिम्मेदारी मिलेगी अब कहा जा रह है कि पार्टी और सरकार के निर्देशों का इंतजार करते हुए वे अब तक अपने शेत्र में भी नहीं जा पाए वे इंतजार कर रहे हैं कि जब उन्हें कोई एहम जिम्मेदारी मिलेगी हाना कि साय का कहना है कि वो कॉंग्रेस में पद के लिए नहीं आए नहीं देखिये हैं वीजेशी में अधिम्मेंद हैं और हम किसी और बहुत बड़े समान या तो बहुत बड़ी बातम के लिए हम कई बार गोल चुके हैं कि भारती इंता पाटी में हम लंबे समय जब निर्मान हुआ था तब से रहें लेकिन हमें कोई पद के लिए कोई पद के लिए कोई और बहुत बड़ा कोई मिल जाएगा इसके लिए हम नहीं आए लेकिन साय के बावजूद उनके रोल को लेकर सियासत जारी है बीजेपी उनके पद और जिम्मेदारी को लेकर तंज कस रही है तो कॉंग्रिस जल्द ही जिम्मेदारी देने की बात कह रही है कॉंग्रेस पार्टी ले कहा था कि नंद कुमार साही जी जैसे कॉंग्रेस में परवेश करेंगे उसके दूतरे देने उन्हें कोई राष्टी इस तरके काल तहम पर दिया जाएगा जो रहुल गांदी से बड़ा होगा या रहुल गांदी के संकच होगा लेकिन दुभाग करने वह रहे हैं जो भी वह रही पार्टी में आतार उनको संवान देते हैं भारती जंता पार्टी जाता है तो उसको प्रात्मिंग सदस्या है अधिवासी नेतन नंदकुमार साय का अपने शेत्र में बड़ा जनाधार है ऐसे में कॉंग्रिस जोईन करने के बाद वो खाली हाथ वहां कैसे जाए ये भी तो एक बड़ा सवाल है कहीं ऐसा तो नहीं कॉंग्रिस सत्ता और संगठन में साय के कद के मुताबिक जिम्मेदारी की तलास ही कर रही है कुलेश्वर पांडे बंसल नियूच राइपुर